Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है सात फरवरी और स्टार्ट करते हैं आज करेन्ट अफेयर्स। दोस्तों आज कुछ कारणवश ये वीडियो लेट हो गया है, इसलिए मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ। कल से आपको राइट टाइम यानी मॉर्निंग में पाँच बजे करेन्ट अफेयर्स वीडियोस मिल जाया करेगी, ठीक है। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, चैनल को Subscribe जरूर कर लें। चलिए तो फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, भारत के नवीनतम संचार उपग्रह जी सैट थर्टी वन को किस यान के माध्यम से कक्षा में सफलतापूर्वक स्थापित किया गया? तो ये किया गया दोस्तों एरियन फाइव से, ठीक है, ऑप्शन सी। दोस्तों मैं आपको बता दूं भारत का जो नवीनतम संचार उपग्रह है जी सैट थर्टी वन सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया गया है और यह प्रक्षेपण यूरोपीय प्रक्षेपण सेवा प्रदाता एरियन स्पेस के रॉकेट से फ्रेंच गुयाना से किया गया है, ठीक है, आप याद रखेंगे ये एरियन स्पेस, ठीक है, यूरोपीय प्रक्षेपण सेवा फ्रेंच गुयाना से किया गया है। और एरियन फाइव यान दोस्तों जी सैट थर्टी वन को कक्षा में स्थापित करेगा। यह दोस्तों के you band के साथ साथ एक उच्च शक्ति संचार उपग्रह है और इसका वजन जो है लगभग दो हज़ार पाँच सौ छत्तीस किलोग्राम है, ठीक है, दो हज़ार पाँच सौ छत्तीस, two five three six kilogram है। तो आप याद रखेंगे भारत को जो नवीनतम संचार उपग्रह है जी सैट थर्टी वन किस यान के माध्यम से कक्षा में सफलतापूर्वक स्थापित किया गया? एरियन फाइव, ठीक है, एरियन फाइव, तो आप याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हरियाणा फार्मास्यूटिकल पॉलिसी दो हज़ार उन्नीस के अंतर्गत किसमें एक अत्याधुनिक फार्मा पार्क स्थापित करने की परिकल्पना की गई है? करनाल में, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों हरियाणा गवर्नमेंट ने हरियाणा फार्मास्यूटिकल पॉलिसी दो हज़ार उन्नीस को मंजूरी दे दी है और इस नीति के तहत करनाल में एक अत्याधुनिक फार्मा पार्क स्थापित करने की परिकल्पना की गई है। इसका उद्देश्य क्या है? हरियाणा को फार्मास्यूटिकल विनिर्माण के एक केंद्र के रूप में विकसित करना। तो आप याद रखेंगे हरियाणा फार्मास्यूटिकल पॉलिसी दो हज़ार उन्नीस के अंतर्गत किसमें एक अत्याधुनिक फार्मा पार्क स्थापित करने की परिकल्पना की गई? करनाल में। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, भारतीय सेना की ओर से सप्तशक्ति कमान इलेवन सप सप्तशक्ति कमान ग्यारह बारह फरवरी को कौन सा अभ्यास आयोजित करेगा? तो अभ्यास राहत। देखिए दोस्तों सप्तशक्ति कमान भारतीय सेना की ओर से ग्यारह बारह फरवरी को ये अभ्यास राहत आयोजित करेगी, ठीक है। और यह एक संयुक्त मानवीय सहायता और आपदा राहत राहत अभ्यास है, आप याद रखेंगे। और दोस्तों आपको बता दें कि अभ्यास से पहले चार फरवरी को जयपुर मिलिट्री स्टेशन में पूर्वावलोकन कार्यक्रम आयोजित किया गया, ठीक है। और यह अभ्यास तीन सेना तीनों तीन से स्थानों जो है जयपुर, कोटा और अलवर में एक साथ संपन्न होंगे, ठीक है। तो भारतीय सेना की ओर से सप्त शक्ति कमान ग्यारह बारह फरवरी दो हज़ार उन्नीस को कौन सा अभ्यास आयोजित करेगा? अभ्यास राहत, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। फिर क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, नितिन गडकरी ने किस राज्य में तीन राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का भूमि पूजन किया है? तो ये किया दोस्तों ओडिशा में, ठीक है, ऑप्शन ए। देखिए दोस्तों नितिन गडकरी ने ओडिशा में तीन राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का भूमि पूजन किया और एक सौ बत्तीस किलोमीटर लंबे राजमार्गों का निर्माण दो हज़ार तीन सौ पैंतालीस करोड़ रुपए में किया जाएगा, ठीक है। और दोस्तों उन्होंने रुपए चार सौ इकतीस की लागत वाली बंदरगाह परियोजनाओं का भी उद्घाटन किया है।
और याद रखेंगे नितिन गडकरी ने किस राज्य में तीन राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का भूमि पूजन किया? ओडिशा में। हाल ही में प्रथम भारत रूस राजनीतिक आर्थिक वार्ता के परिणामों के बाद संयुक्त वक्तव्य जारी किया गया है। यह वार्ता कहाँ आयोजित हुई है? तो ये हुई दोस्तों सेंट पीटर्सबर्ग में, ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों, हाल ही में प्रथम भारत रूस रणनीतिक आर्थिक वार्ता के परिणामों के बाद संयुक्त वक्तव्य जारी किया गया, ठीक है। यह दोस्तों ये जो वार्ता है सेंट पीटर्सबर्ग में 25-26 नवंबर 2018 को आयोजित हुई थी। और इसका मुख्य जो क्षेत्र है दोस्तों परिवहन, इंफ्रास्ट्रक्चर और टेक्नोलॉजी, कृषि और व्यापार पर केंद्रित था, ठीक है। और यह वक्तव्य दोस्तों 24 समझौता बिंदु पर शामिल था। वार्ता की अध्यक्षता कौन है? डॉक्टर राजीव कुमार और मॉक्सिन और स्किन ने की थी। तो हाल ही में प्रथम भारत रूस रणनीतिक आर्थिक वार्ता के परिणामों के बाद संयुक्त वक्तव्य जारी किया गया। यह वार्ता कहाँ आयोजित की गई? तो ये की गई दोस्तों सेंट पीटर्सबर्ग रूस में, ठीक है, आप याद रखेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, मोदी जी द्वारा राष्ट्रीय युद्ध संग्रहालय उद्घाटन कहाँ किया जाएगा? तो किया जाएगा कहाँ पे? राष्ट्रीय युद्ध संग्रहालय की स्थापना इंडिया गेट में, ठीक है, उद्घाटन इसका किया जाएगा इंडिया गेट में, ठीक है, ऑप्शन सी तो याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। 45 देशों के आध्यात्मिक शिविर वाले एक विश्व विरासत केंद्र की स्थापना कहाँ की जाएगी? तो ये की जाएगी दोस्तों मायापुर में, ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों मायापुर में एक विश्व विरासत केंद्र स्थापित किया जाएगा जिसमें 45 देशों के आध्यात्मिक शिविर होंगे। ये मायापुर पश्चिम बंगाल के नादिया जिले में इस्कॉन का वैश्विक मुख्यालय है, ठीक है, कहाँ पे? पश्चिम बंगाल के नादिया जिले में इस्कॉन का वैश्विक मुख्यालय है। प्रत्येक देश का शिविर उसकी जीवन शैली, संस्कृत, पोशाक, माहौल और खान पान को प्रतिबिंबित करेगा, ठीक है। इसकी जो अनुमानित लागत है वो है तीन हज़ार करोड़ रुपए। हाल ही में किस राज्य ने डॉल्फिन की एक प्रजाति को राज्य का जलीय जीव घोषित किया है? पंजाब, ऑप्शन डी। देखिए दोस्तों ब्यास नदी में पाई जाने वाले सिंधु नदी डॉल्फिन को पंजाब राज्य का राजकीय जलीय जीव घोषित किया गया है। और पंजाब में दोस्तों पाई जाने वाली डॉल्फिन लुप्त होने के कगार पर पहुंच गई है और पंजाब सरकार ने इसे हाल ही में राज्य जलीय जीव घोषित करने को मंजूरी भी दे दी है, ठीक है। तो किस राज्य ने डॉल्फिन की एक प्रजाति को राज्य का राजकीय जलीय जीव घोषित किया है? पंजाब ने। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, हाल ही में किस सरकारी मिशन का सरकारी मिशन का लाभ समाज के सबसे कमजोर वर्ग तक पहुंचने के लिए शहरी समृद्धि उत्सव का शुभारंभ किया गया है? Deendayal Antyodaya mission, option A. देखिए तो शहरी समृद्धि उत्सव आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय की एक पहल है जिसका लक्ष्य दीनदयाल अंत्योदय मिशन राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन का लाभ सबसे कमजोर वर्गों तक पहुंचाना है, ठीक है।
राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण द्वारा जयपुर, कोटा तथा अलवर में ग्यारह फरवरी से बारह फरवरी के दौरान किस नाम से आपदा राहत अभ्यास का प्रदर्शन किया जाएगा? तो ये राहत है, मैंने आपको पहले बताया, ऑप्शन सी, ठीक है। किस राज्य सरकार ने उन्नीस सौ चौरासी में कानपुर में हुए सिख विरोधी दंगों को लेकर विशेष जांच दल यानी एसआईटी का गठन किया गया है? यूपी गवर्नमेंट ने। देखिए दोस्तों, यूपी सरकार ने उन्नीस सौ चौरासी में कानपुर में हुए सिख विरोधी दंगों को लेकर विशेष जांच दल का गठन किया है। आपको बता दें कि कानपुर में सिख विरोधी दंगों के दौरान कम से कम 125 लोगों की मौत हुई थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, रूस के अनुसार वर्ष 2021 तक सतह से लक्ष्य भेदने में सक्षम कितने नए मिसाइल सिस्टम लॉन्च करने की योजना है? दो, ठीक है, टू। देखिए दोस्तों, रूस के अनुसार वर्ष 2021 तक सतह से लक्ष्य भेदने में सक्षम दो नए मिसाइल सिस्टम लॉन्च करने की योजना है। रूस का यह बयान ऐसे समय में आया दोस्तों जब अमेरिका ने शीत युद्ध के दौर में रूस के साथ हुई इंटरमीडिएट रेंज न्यूक्लियर फोर्स संधि से निकलने की घोषणा की है, ठीक है, दो। हाल ही में किस राज्य सरकार ने एस्मा कानून लागू करते हुए अपने कर्मचारियों द्वारा हड़ताल पर छः महीने तक रोक लगा दी है? तो यूपी गवर्नमेंट, ठीक है, ऑप्शन ए। देखिए दोस्तों, यूपी सरकार ने एस्मा कानून लागू करते हुए अपने कर्मचारियों द्वारा हड़ताल पर छः महीने तक रोक लगा दी है। कुछ कर्मचारी संगठनों ने पुरानी पेंशन योजना को बहाल करने की मांग को लेकर छः फरवरी से हड़ताल की घोषणा किया था। नमामि गंगे कार्यक्रम के तहत कुल कितने सीवरेज आधारभूत ढांचे संबंधी परियोजनाओं की मंजूरी दी गई है? 136, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, नमामि गंगे कार्यक्रम के तहत कुल 136, 136 सीवरेज आधारभूत ढांचे संबंधी परियोजनाओं को मंजूरी दी गई है और अब तक ये 26 परियोजनाओं को पूरा कर लिया गया है। अब देख लेते हैं लास्ट वीडियो का answer. Andhra Pradesh high court राज्य के किस शहर में बनाया जाएगा? तो बनाया जाएगा अमरावती में, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट था। आज का सवाल देख लेते हैं, आईसीसी का नया सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? इसका आंसर आपको पता है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, ऑप्शन दे रखे हैं, ठीक है। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, साथ ही इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और ये आंसर आप ज़्यादा से ज़्यादा लोग, ये थोड़ा पुराना क्वेश्चन है, यदि आप रेगुलर वीडियोस देखते रहे होंगे तो आपको आंसर जरूर पता होगा। फटाफट पूरी डिटेल के साथ आईसीसी से रिलेटेड और साथ ही साथ सीईओ, चेयरमैन कौन है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे, इसकी स्थापना कब हुई थी, आईसीसी क्या है, इससे रिलेटेड आप सारी जानकारी कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। और दोस्तों आज के वीडियो लेट हो गया, सॉरी, कल से आपको राइट टाइम मॉर्निंग में पाँच बजे करेन्ट अफेयर्स वीडियोज़ मिल जाया करेगी। आप डेली मॉर्निंग में हमारे चैनल पर आकर मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स वीडियो जरूर देखा करें, हर एग्जाम के लिए बहुत बेनिफिशियल रहता है, ठीक है। फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।